नमस्ते, पार्टिल्स की चर्डी में आप सबका स्वागत है, आज हम बनाएंगे गेहू के आटे से चॉकलेट कपकेक, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप गेहू का आटा लिया है, इसे हम छान लेंगे, इसके अंदर डालेंगे हम 3-4 कॉप पीसी हुई चीनी, आपको जितना मिटा पसंद करते हैं, आप कम ज्यादा ले सकते हैं, एक कप से थोड़ा कम लिया है मैंने, इसमें लिया है मैंने भैनिला पावडर और चुटकी भर नमक, यहाँ पर मैंने बेकिंग पावडर और बेकिंग सोडा लिया है, एक चमच बेकिंग पावडर, आदा एक चंमच दालेंगे हम कफी और इसे अच्छी तरह से चान लेंगे यहाँ पर मैंने एक भगोने में नमक डालके उसे गरम होने के लिए रख दिया हैं इसके अंदर रख देंगे यह स्टन और इसे प्रीट होने के लिए रख देंगे, गयास की फ्लेम को मैंने फास्ट रखा है, इसे हम दस मिनिट तब प्रीट करेंगे, इसे अच्छे तरसे चानने के बाद, इसके अंदर डालेंगे, वन टेबल स्कून विनेगर, वाइट विनेगर डाला है मैंने, और इसमें डाल अच्छे तरसे मिक्स करेंगे, इसे मिक्स करने के बाद, हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा डूड़ा डालेंगे, और इसको अच्छा मिश्रण टायर करेंगे, मैंने यहाँ पर यह जो सिल्वर फॉइल होता है, उसका डीश रहता है, छोटा-छोटा कप, वैसे मैंने गोल्डन हा लगे लिया है, और इसे मैंने ऑईल से ग्रिस करके लिया है, अब इसके अंदर हम यह मिश्रण डालेंगे, यह से पूरा नहीं भरेंगे, थोड़ा-थोड़ा यह भर देंगे, और इसे हम ऐसे टैप करेंगे, अच्छी तरह से प्रिविट हो चुका है, इसके अंदर रखेंगे चन्नी की जाली और इसके ओपर हम यह मॉल्ड रख देंगे, इसमें हम थोड़े-थोड़े चोको-चोपस डालेंगे, और इसे बंद करेंगे, इसे आप बेक करेंगे हम, आप इस तरीके से कफ केक भी मिलते हैं, केक बनाने के कफ मार्केट में अवेलेबल है, उसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं, इसके अंदर में यह पेपर का कब्बे डाल रही हूँ, और इसके अंदर हम यह मिश्रन डालेंगे, इसे मैंने हलका सा तेल लगा के ग्रीज कर लिया है, इसे हम थोड़ा थोड़ा टैप करके, इसके उपर भी हम कुछ रेकोरेट करेंगे, इसमें मैं चेरी लगा रही हूँ, चलो देखते हैं, वाउ, बहुत मस्त लग रहे है, देखते हम, पके हैं क्या नहीं, इह देखो, बहुत अच्छी तरह से पक चुके है, अभी मैं यास की फ्लेम को बंद कर रही हूँ, और इने बाहर निकाल रही हूँ, इने बाहर निकालने के बाद, मैंने फिर से यासान की आए, और यह हम, कॉपकेक रखेंगे, इसके अंदर, और इसे भी हम, अच्छी तरह से, देख करेंगे, इसे भी चेक करते हैं, वाउ, यह भी बहुत अच्छी तरह से बनकर तयार है, अभी इने हम बाहर निकालेंगे, इसे बनाने के लिए एक बैंच बनाने के लिए हमें 20 मिनिट लगे इसी तरह मैंने सारे मफिन्स और सारे कपकेक बना कर लिये है यह आप देख सकते इसका टेक्चर तो यह व्डियो आपको कैसा लगा यह कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईए लाइक, शेर, सब्स्राइब करें